हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पर, जहां हम पढ़ेंगे सामान्य हिंदी के बहुविकल्पी प्रश्न, जो कि हिंदी टीजीटी पीजीटी के एग्जाम हो या फिर समूह ग की परीक्षा हो, तो सभी में समान रूप से उपयोगी होंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी क्लास को। आज का पहला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा वृक्ष का पर्यायवाची नहीं है? इनमें वह शब्द बताना है जो कि वृक्ष का पर्यायवाची नहीं है, नहीं वाला आपको बताना है। इसके लिए राइट आंसर ऑप्शन डी है प्रवात। वृक्ष का पर्यायवाची जो नहीं है वह है प्रवात। वृक्ष, विटप, पादप और तरु, यह सारे वृक्ष के ही पर्यायवाची हैं। विटप, पादप और तरु वृक्ष के पर्यायवाची हैं। तो जो नहीं है वह कौन सा है? वह है प्रवात। प्रवात है हवा का पर्यायवाची, हवा या फिर वायु का पर्यायवाची। प्रवात, वात, प्रभंजन ये सब होते हैं हवा के पर्यायवाची। अगला क्वेश्चन है, पतंग शब्द का पर्यायवाची है। पतंग का इनमें से कौन सा है जो कि पर्यायवाची है? तो चिड़िया है, कीट है, सूर्य है, ये सभी हैं। ये सारे ही पतंग के पर्यायवाची होते हैं। पतंग अभी यहाँ पर अनेकार्थी के रूप में भी यूज हो सकता है कि एक पतंग शब्द एक है और इसके अनेक अर्थ हैं। चिड़िया के रूप में भी इसका अर्थ है, सूर्य का भी और कीट का भी। इसके अतिरिक्त हम इनको पर्यायवाची शब्द भी कह सकते हैं। अगला प्रश्न है, चांदनी का पर्यायवाची शब्द है। चांदनी का जो पर्यायवाची शब्द होगा वह क्या होगा? राइट आंसर इसके लिए है ऑप्शन ए ज्योत्सना। चांदनी का पर्यायवाची शब्द है ज्योत्सना। अगला क्वेश्चन है, जल में जल में चलने फिरने वाले के लिए एक शब्द है। जल में चलने फिरने वाले के लिए एक शब्द क्या होगा? इसके लिए राइट आंसर है ऑप्शन बी जलचर। और उभयचर किसे कहते हैं? जो कि जल और थल दोनों में ही रहता है, चलता है, उसे उभयचर कहते हैं। अभी आपसे पूछा है जल में चलने फिरने वाले के लिए एक शब्द है जलचर। अगला प्रश्न है, सम्मति का संधि विच्छेद है। सत धन मति बराबर सम्मति। सं, जो सम्मति शब्द है इसका संधि विच्छेद होता है सत धन मति बराबर सम्मति। और इसमें कौन सी संधि आती है? व्यंजन संधि। यह व्यंजन संधि का उदाहरण है। अगला है, चार दिन की चांदनी मुहावरे का अर्थ है। चार दिन की चांदनी मुहावरे का अर्थ बताना है। राइट आंसर ऑप्शन ए ए है इसमें थोड़े समय का सुख। चार दिन की चांदनी का मतलब है कि थोड़े दिन का, थोड़े समय का सुख।
अगला प्रश्न है, जान है तो जहान है का अर्थ है। जान है तो जहान है, इसका अर्थ क्या हुआ कि जीवन ही सब कुछ है, जीवन ही सब कुछ है। चक्कर में आना मुहावरे का अर्थ है। चक्कर में आना, इस मुहावरे का अर्थ बताना है। ऑप्शन ए राइट आंसर है, मतलब धोखे में आना। सत्याग्रह शब्द का संधि विच्छेद करें। सत्याग्रह शब्द का संधि विच्छेद सत्यधन आग्रह, सत्यधन आग्रह बराबर सत्याग्रह। अगला प्रश्न है, प्रयोग का उपसर्ग है। प्रयोग का उपसर्ग क्या होगा? प्र, प्रधन योग बराबर प्रयोग। नजराना का प्रत्यय है, नजर धन आना नजराना, तो आना इसमें प्रत्यय है। भानुदय का संधि विच्छेद है, इनमें से कौन सा है जो कि भानुदय का संधि विच्छेद है? ऑप्शन डी राइट आंसर है, भानुधन उदय बराबर Bhanuday. Option D right answer है, भानुदय का संधि विच्छेद है भानुधन उदय। अगला है अंतरपट खुलना का अर्थ है। अंतरपट खुलना इसका अर्थ क्या है? राइट आंसर ऑप्शन बी है, ज्ञान प्राप्त करना। अंतरपट खुलना मतलब कि ज्ञान प्राप्त करना। निम्न में कौन सा वाक्य व्याकरणिक दृष्टि से शुद्ध है? व्याकरणिक दृष्टि से शुद्ध है जो ऑप्शन डी मकान की बाईं ओर सड़क है। अगला क्वेश्चन है, कान नाक कौन सा समास है? तो कान और नाक इसमें दोनों ही पद प्रधान है, यह इसलिए कौन सा है? द्वंद्व समास है, जैसे माता पिता। कान नाक ये द्वंद्व या राम लक्ष्मण ये द्वंद्व समास के उदाहरण होते हैं, राधा कृष्ण। अगला है संस्कार का संधि विच्छेद है। संस्कार का संधि विच्छेद राइट आंसर ऑप्शन बी है, समधनकार बराबर संस्कार, समधन कार बराबर संस्कार। उद्गम में प्रयुक्त उपसर्ग है उत धन गम बराबर उद्गम। उद्गम का जो संधि जो उपसर्ग है वह क्या है? उत। उत उपसर्ग इसमें प्रयुक्त हुआ है, उत धन गम बराबर उद्गम होता है। अगला है अभ्यंतर के विपरीतार्थक शब्द हैं। अभ्यंतर का विपरीतार्थक, अभ्यंतर का जो विपरीत यानी कि विलोम है वो बताना है। अभ्यंतर का मतलब आंतरिक होता है, अंदर वाला, और इसका विलोम हो गया, विपरीतार्थक हो गया बाह्य। अली का शाब्दिक अर्थ है अली।
अली का शाब्दिक अर्थ है ऑप्शन ए भौरा। एक होता है अली, एक होता है अली। तो जो अली होता है जिसमें बड़ी की मात्रा होती है उसका अर्थ होता है सखी, और जो अली जिसमें छोटी की मात्रा होती है उसका अर्थ होता है भौरा। अचल का पर्यायवाची शब्द है, इनमें से कौन सा है अचल का पर्यायवाची शब्द? अचल का मतलब कि जो चल ना सके, जो नहीं चलता है, जो एक ही जगह पर रहता है, वह क्या कहलाएगा? स्थिर। जैसे अचल आपका पर्यायवाची किसके लिए भी यूज होता है? पर्वत के लिए भी यूज होता है। परित्यक्त शब्द का सही अर्थ क्या है? परित्यक्त शब्द का सही अर्थ क्या है? ऑप्शन सी, जिसे उपेक्षापूर्वक छोड़ दिया गया हो उसे कहते हैं परित्यक्त। जिसे उपेक्षापूर्वक छोड़ दिया गया हो उसे कहते हैं परित्यक्त। अगला है रे रेस्तरां। रेस्तरां किस भाषा का शब्द है? रेस्तरां किस भाषा का शब्द है? राइट आंसर है ऑप्शन बी, फ्रांसीसी भाषा का है शब्द है। और अगला लास्ट क्वेश्चन है कि निर्विवाद में कौन सा समास है? निर्विवाद में कौन सा समास है? राइट आंसर ऑप्शन बी है इसके लिए। इसमें समास है अव्ययी भाव समास। निर्विवाद में जो समास है वह है अव्ययी भाव समास। इसी के साथ आज की यह वीडियो यहीं पर एंड होती है। मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ नए प्रश्नों के साथ। क्वेश्चन यदि यूजफुल लगे हों तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।